हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग, नमस्कार। 2 अक्टूबर 2021 और आज के The Hindu Newspaper को हम लोग डिस्कस करेंगे, एनालिसिस करेंगे। आप इसकी Pdf को डाउनलोड कर सकते हैं Telegram से, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा, या सीधा Parivartan IAS Academy Telegram पर सर्च करके भी आप लोग इसको डाउनलोड कर सकते हैं। सबसे पहले बात करेंगे फ्रंट पेज पर बहुत सारी न्यूज़ है जो कि एग्जाम परस्पेक्टिव से इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया ने ये बोला है कि एक पैनल को फॉर्म किया जाए जो पुलिस की एट्रोसिटी को इंक्वायर करेगा। एट्रोसिटी का मतलब क्या होता है? अत्याचार को, यानी पुलिस पर्सनल्स के द्वारा जो अत्याचार किए जाते हैं उनके इंक्वायरी करेगा, और ये हेड किया जाएगा चीफ जस्टिस के द्वारा जो कि हाई कोर्ट्स के होंगे। इसके अलावा कई सारी स्टेटमेंट दी गई भारत के चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया द्वारा। आप देखेंगे रिसेंट मंथ्स में बहुत ज़्यादा एक्टिव, चाहे वो कॉलेजियम सिस्टम को लेकर हो, वुमेंस कोटा को लेकर हो, यानी जुडिशरी के अंदर वुमेंस रिजर्वेशन को लेकर हो, चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया काफ़ी एक्टिव आपको नजर आएंगे। इनके अलावा यहाँ पर डिस्कस किया गया पहली बात, we are very disturbed by what the bureaucracy particularly police officer are doing. हम बहुत डिस्टर्ब हैं कि जो पुलिस ऑफिसर कर रहे हैं या उनके द्वारा जो काम किया जा रहा है उसको लेकर। इनके अलावा इसमें बोला गया कि जब एक पॉलिटिकल पार्टी सत्ता के अंदर आती है तो पुलिस पर्सनल जो उनकी साइड लेने लगते हैं, लेकिन जैसे ही कोई नई पॉलिटिकल पार्टी सत्ता में आती है तो फिर उनके अगेंस्ट, उन ऑफिशियल के अगेंस्ट जो है एक्शन देखने को मिलता है। ये एक तरीके से चीज़ें हैं। इनमें chief justice of India N V Ramana साहब ने बोला है कि जो एट्रोसिटीज़ है जो कमिट की जाती है लोगों के अगेंस्ट, कॉमन मैन्स के अगेंस्ट, उसको लेकर इन्वेस्टिगेशन होनी चाहिए। हाई कोर्ट के जो चीफ जस्टिस है उनके द्वारा एक पैनल द्वारा हेड किया जाए। ये एक ओरल ऑब्जर्वेशन है, यानी इन्होंने एक मौखिक रूप से एक ऑब्जर्वेशन करी। दो एग्जाम्पल उन्होंने कोट किए। रिसेंटली उत्तर प्रदेश के गोरखपुर में पुलिस ऑफिसर के द्वारा जो रेड करने गए थे होटल में एक बिजनेसमैन की, वहाँ पर एक तरीके से डेथ हो गई थी। दूसरा तमिलनाडु का एग्जाम्पल दिया गया कि सीबीआई ने चार्जशीट करा नाइन पुलिसमैन, दो फादर एंड सन ड्यूओ था, यानी एक फादर साहब थे और उनके एक बच्चे थे जिनके नाम पी जयराज और जे बेनिक्स थे। इन इस केस में कस्टोडियल डेथ यानी कस्टडी के अंदर इनकी डेथ हो गई थी, तो उसके अगेंस्ट नाइन लोगों के नाइन लोगों के अगेंस्ट चार्जशीट जो है दर्ज करी गई थी सीबीआई के द्वारा। और इनके अलावा यहाँ पर यह भी मेंशन किया गया लॉकडाउन में जिस हिसाब से मैन हैंडलिंग करेगी, लोगों को पीटा गया, मारा गया, ये एट्रोसिटी के अंदर आता है। यानी कई बार हमने देखा है कि लॉकडाउन में ज़बरदस्ती पीटा जा रहा है, ऐसा कोई भी आपको राइट नहीं है। इनके अलावा यहाँ पर अगेन रिपीट किया गया है कि हम बिल्कुल डिस्टर्ब हैं जिस हिसाब से ब्यूरोक्रेसी काम कर रही, खासकर पुलिस ऑफिसर, और हम इसके फेवर में हैं कि एक स्टैंडिंग कमेटी होनी चाहिए जो लेड करेगी chief justice of high court, और इस पूरे मामले को अगर एट्रोसिटीज़ है, अत्याचार है, तो उसको इंक्वायर करे, राइट। तो ये थी पहली इंपॉर्टेंट न्यूज़। इसके बाद बात करेंगे लेफ्ट हैंड साइड एक आर्टिकल है जीएसटी के बारे में, एक इन्फॉर्मेशन है, मैं आपको रिपीट करवा दूं। जीएसटी के बारे में 8 बजे एक वीडियो आएगा स्पेशल इसी टॉपिक को लेकर, जिसमें ये मेंशन किया गया कि जीएसटी कलेक्शन जो है 5 महीने में सबसे ज़्यादा आपको देखने को, पिछले 5 महीने में भारत में जीएसटी कलेक्शन काफ़ी इंक्रीज हुआ है और ये पर मंथ डेटा जो रिलीज़ किया गया सितंबर में, तो इसके बारे में स्पेसिफिक वीडियो भी आएगा। इसके अलावा आपको बता दूं, Telegram पर अगर आप जाएंगे तो वहां पर जीएसटी की एक पीपीटी आपको मिलेगी पर्टिकुलर, क्योंकि GST, national food security act और मनरेगा तीन ऐसी स्कीम जो कि बहुत ज़्यादा हाईलाइटेड है UPSC पर्सपेक्टिव से प्रीलिम्स 2021 के लिए। तो गवर्नमेंट की तरफ से डेटा अपडेट कर किया गया जनवरी सितंबर का कि 1,17,000 करोड़ रुपए का जीएसटी कलेक्शन हुआ है। जीएसटी मतलब इनडायरेक्ट टैक्सेस, ठीक, इसके बारे में बताया गया। और इसके पीछे बड़ा रीज़न ये है कि 23% रेवेन्यू के अंदर इंक्रीज देखने को मिला। इसके अलावा अगर आप ओवरऑल कलेक्शन को कंपेयर करेंगे प्री पेंडेमिक लेवल में, जब सितंबर 2019 में उसमें 27.3% का इंक्रीमेंट आपको देखने को मिलेगा। इसमें कई सारे रीजन सरकार की तरफ से बताया कि जीएसटी कलेक्शन क्यों बढ़ रहा है। पहली बात, इकोनॉमिक ग्रोथ जो है हमारी इंक्रीज हो रही है, रिकवर कर रहे हैं। एंटी इवेजन एक्टिविटी यानी जो लोग बचने की कोशिश करते हैं खासकर फेक बिल बनाकर, उनके अगेंस्ट एक्शन हो, इन सब ने कंट्रीब्यूट किया है कि भारत के अंदर जीएसटी कलेक्शन इंक्रीज हो। देखिए, जीएसटी कलेक्शन अगर इंक्रीज होता है क्योंकि सरकार के पास पैसा आएगा, इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ को और ज़्यादा जो है वो बूस्टअप कर सकते हैं। किसी भी गवर्नमेंट के लिए आर्थिक रिसोर्सेज का होना बहुत ज़रूरी है। मैंने तालिबान के कॉन्टेक्स्ट में एक बात बोली थी कि सरकार बनाना और सरकार को चलाना, इन दोनों में डिफरेंस होता है, राइट। तो ये कुछ चीज़ें जो स्टेटमेंट दी गई थी यहाँ पर, और यहाँ पर ये भी बताया गया कि रेवेन्यू जो है 30% इंक्रीज हुआ है। हालांकि कई सारे लोग अभी भी ये मानते हैं कि भारत में एग्जैक्टली हम लोग इकोनॉमिक रिकवर कर पाए या नहीं कर पाए, उसको लेकर डिबेट्स एंड डाउट्स भी है, राइट। इसके बाद ये बहुत इंपॉर्टेंट ये जजमेंट या आप बोल सकते हैं या डायरेक्शन बोल सकते हैं या आप प्रिंसिपल बोल सकते हैं। सुप्रीम कोर्ट ने जो फार्मर्स प्रोटेस्ट कर रहे हैं दिल्ली और दिल्ली के आसपास के जो बॉर्डर्स एरिया उन पर, उसको लेकर काफ़ी सख्त टिप्पणी मैं बोलूँगा और इसमें बहुत सारी बातें बोली गई है, उनके बारे में हम लोग पढ़ेंगे। पहली बात, और ये एग्जाम पर्सपेक्टिव से भी इम्पोर्टेंट है, उसके बारे में डिस्कस करेंगे। पहली बात, सुप्रीम कोर्ट ने बोला है कि आप दिल्ली को, दिल्ली का ऐसे गला घोटने जैसे ना गला घोटने जैसा काम करते हैं, आपने चारों तरफ से दिल्ली को ब्लॉक कर दिया है और अब आप चाहते हैं कि दिल्ली के अंदर एंटर करें। यहाँ पर कई सारे सवाल इन ऑर्गेनाइजेशन से, फार्मर ऑर्गेनाइजेशन से पूछे हैं। पहली बात, आपने सारे सिटीज़ को, हाईवेज़ को ब्लॉक करके पहले ही गला एक तरीके से घोटने का काम किया है और क्या अब आप चाहते हैं सिटी के अंदर एंटर करें और यहाँ पर प्रोटेस्ट करें। सुप्रीम कोर्ट ने इस तरह के वर्ड्स क्यों बोले, ये भी इंपॉर्टेंट है जानना। सुप्रीम कोर्ट ने बताया कि पहली बात, अगर आपने इस ये पूरा का पूरा मामला, जितने भी एग्रीकल्चर, तीन एग्रीकल्चर लॉज हैं उनको लेकर पूरा मामला जब सब जुडियस है यानी सुप्रीम कोर्ट में सुना जा रहा है, तब विरोध किस चीज़ का, चैलेंज किस चीज़ का। दूसरा, आप प्रोटेस्ट किसके अगेंस्ट कर रहे हैं, सरकार के अगेंस्ट या आप जुडिशरी के अगेंस्ट ही प्रोटेस्ट कर रहे हैं? ये टफ जो वर्ड यूज़ करेंगे कि आपका जो प्रोटेस्ट है क्या वो जुडिशरी के अगेंस्ट है? क्या प्रोटेस्ट करने से पहले आपने जिस जगह पर आप प्रोटेस्ट कर रहे हैं वहाँ के सामान्य नागरिकों से परमिशन ली, राइट? बिल्कुल आपको प्रोटेस्ट करने का हाई, अ, एक तरीके से अधिकार है, आप विरोध कर सकते हैं, लेकिन क्या विरोध में आप जो है राइ-, आपको राइट टू प्रोटेस्ट तो है, विरोध करने का अधिकार है, लेकिन पब्लिक को भी रोड यूज़ करने का राइट है और फ्री मूवमेंट का राइट है, यानी इनको ध्यान रखना पड़ेगा। इसको लेकर इंपॉर्टेंट जजमेंट आई थी, there is a right to protest but there is a right to use public roads and free movement. Shaheen Bagh में जब सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट को लेकर, अ, विरोध किया जा रहा था, उस केस में विरो-, ये एक जजमेंट आई थी कि आपको विरोध करने का अधिकार है बट इनडेफिनेट पीरियड के लिए आप रोड्स को ब्लॉक नहीं कर सकते। This is very important statement. इनके अलावा, अ, यहाँ पर ये बोला गया, एक और वर्ड यूज़ किया गया, इवन आप कोशिश कर रहे हैं DEFENCE पर्सनल, यानी हमारे जो DEFENCE पर्सनल हैं उनकी मूवमेंट को रोकने का भी। दूसरा, आप ट्रेन को ब्लॉक करें और आप बोलते हैं कि ये शांतिपूर्ण, अ, एक तरीके से विरोध है, इस तरह की चीज़ें नहीं होनी चाहिए। हालांकि, अ, जो एडवोकेट है, जो महा, जो एक तरीके से दूसरी तरफ से कि हमने प-, हम, अ, जो है ब्लॉक नहीं किया, ये पुलिस पर्सनल ने ब्लॉक किया गया, तो ये एक चीज़ें हैं। तो इसमें सुप्रीम कोर्ट का मेन चीज़ें क्या, ये आप ध्यान रखिएगा, जो मैंने ब्लू, अ, शेड में एक तरीके से हाईलाइट किया, इसको नोट करेंगे। There is a right to protest but there is a right to use public roads and free movement, right. इसके नीचे अगर आप जाएंगे दो और छोटी छोटी न्यूज़ है। ये एक और छोटी सी न्यूज़ है ब्रीफ में कि, अ, on the world, on the occasion of world senior citizen day एक हेल्पलाइन जो है पैन इंडिया लॉन्च करी गई है, fourteen five, uh, one four five six seven. ये एक आप किसी को अगर एक आप अपडेट कर सकते हैं, अवेयर कर सकते हैं इस हेल्पलाइन के बारे में अगर कोई कंसर्न है सीनियर सिटीजन्स के पर्सपेक्टिव में। इसके बाद दो और छोटी छोटी न्यूज़ जो इस पेज पे है, क्योंकि आज बहुत ज़्यादा न्यूज़ हो सकता है वीडियो की लेंथ थोड़ी सी इंक्रीज हो जाए। तमिलनाडु के फॉरेस्ट ऑफिशियल ने ऑर्डर दिया कि टाइगर टी ट्वेंटी थ्री को शिकार किया जाए, उसको, अ, मार दिया जाए। क्यों मार दिया जाए? तमिलनाडु के जो चीफ वाइल्ड लाइफ वार्डन है उन्होंने ऑर्डर दिया है कि एक इम्पॉर्टेंट जो, अ, टाइगर रिजर्व है मुदुमलाई टाइगर रिजर्व, यहाँ पर ऑर्डर दिया गया कि टी ट्वेंटी थ्री टाइगर की हत्या कर दी जाए, इनको मार दिया जाए। इसके पीछे बड़ा रीज़न ये बताया क्योंकि जब कोई भी टाइगर बहुत सारे लोगों को मार देता है, या एक पर्सन से को, या एक तरीके से बोलते हैं ना नरभक्षी टाइप में एक Hindi में वर्ड यूज़ करते हैं, इस तरह का हो जाता है, तो उस कॉन्टेक्स्ट में ऑप्शन क्या है कि सरकार एक तरीके से एनिमल्स को आप या टाइगर्स को हत्या कर दी जाती है। T twenty three, T twenty four इस तरह के नेम आप ज़रूर देखेंगे, टाइगर नंबर टी ट्वेंटी थ्री। और ये आ, मुझे भी इसके बारे में बहुत ज़्यादा डिटेल से नहीं पता, लेकिन मैं अभी थोड़ा सा देख रहा था T twenty three, T twenty four जो बेसिकली इसी तरीके के टाइगर्स को डिनोट करने के लिए वर्ड यूज़ किए जाते हैं। UPSC पर्सपेक्टिव से क्या चीज़ें इंपॉर्टेंट है, मुदुमलाई टाइगर रिजर्व, इनके अलावा टाइगर रिजर्व, ये पूरा टॉपिक बहुत ज़्यादा हाईलाइटेड होगा 2021 के फिल्म्स एज वेल एज 2022 के फिल्म्स में। क्यों?
देखिए टाइगर रिजर्व का नंबर इंक्रीज किया गया, 50 से इक्यावन हो गया और इक्यावनवा जो टाइगर रिजर्व है वो तमिलनाडु का ही है। दूसरा, पन्ना टाइगर रिजर्व को यूनेस्को ने मैन एंड बायोस्फीयर रिजर्व के अंदर इंक्लूड किया। तो दो वजह जिसकी वजह से ये UPSC सवाल पूछ सकती है। इवन पन्ना टाइगर रिजर्व को लेकर UPSC ने 2021 में कोई पेपर हुआ था, मुझे एग्जैक्टली ध्यान नहीं है, उसमें ये सवाल पूछ चुकी है, राइट। तो ये आप ध्यान रखें। तो फ्रंट पेज पे बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन थी। अब चलेंगे EDITORIAL पार्ट पर, page number I think seven eight zone सा भी है, यस, पेज नंबर 8 पर EDITORIAL है। EDITORIAL में तीन EDITORIAL हम लोग कवर करेंगे और तीनों EDITORIAL CurrentAffairs से रिलेटेड है और उसी को लेकर डिस्कस किए गए हैं। CurrentAffairs इन द सेंस कि आज क्योंकि महात्मा गांधी की जन्म जयंती भी है, इसलिए भी, अ, ये आर्टिकल इंपॉर्टेंट है। Reading Gandhi as a lesson of political maturity, political maturity के लिए गांधी जी के लेसन जो है उनको क्यों पढ़ना चाहिए इसके बारे में। लेकिन उससे पहले दो EDITORIAL पढ़ेंगे। Left hand side no clean sweep करके एक आर्टिकल है। ये आर्टिकल बेसिकली सैनिटेशन को लेकर या रिसेंटली जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने दो अपडेटेड वर्जन जो लॉन्च किए स्वच्छ भारत मिशन अर्बन और अमृत मिशन के, उनके बारे में आर्टिकल डिस्कस करता है। इसके जस्ट नीचे एक आर्टिकल है क्राइम एंड द पेंडेमिक। 2020 में पेंडेमिक के दौरान क्राइम्स की क्या अपडेट थी, देश भर में अपराध की क्या सिचुएशन थी, उन सब के बारे में ये EDITORIAL डिस्कस करता है। पहले बात करेंगे नो क्लीन स्वीप। यहाँ पर बात की जा रही है कि अर्बन ट्रांसफॉर्मेशन करने के लिए कम्युनिटी बेस्ड एक तरीके से, अ, फोकस होना चाहिए सर्कुलर इकोनॉमी के अंदर। ये कुछ चीज़ें बताई गई। 7 साल के बाद भारत सरकार ने फिर से, भारत के प्रधानमंत्री साहब ने अनाउंस किया कि स्वच्छ भारत मिशन अर्बन और Atal mission of regeneration and urban transformation, इसका सेकेंड फेज जो है लॉन्च किया जाएगा। और इसमें मेन प्रॉमिस किया गया कि सिटीज़ को क्लीन बनाना है, इनके अलावा साइंटिफिक वेस्ट मैनेजमेंट करना है, सैनिटेशन को बढ़ाना है और जिन, जिस चीज़ को लेकर महात्मा गांधी लगातार एक दशक, एक शताब्दी पहले फोकस करते थे इस पर्टिकुलर एरियाज़ को लेकर। हालांकि अभी भी बहुत सारे सवाल भी हैं इस पूरे प्रोसीजर को लेकर। यहाँ पर मेंशन किया गया, हमारे जो प्रिंसिपल इकोनॉमिक एडवाइजर हैं उन्होंने बोला कि अभी भी सिटी जो है वो एक तरीके से इतनी साफ़ नहीं हुई है, डिसफंक्शनल है और अगर आप कंपेयर करेंगे वियतनाम जैसे शहर से तो शायद हम बहुत पीछे आपको नज़र आएंगे। इसके अलावा इस मिशन के बारे में बताया गया, ये इंपॉर्टेंट है और इसका जो बजट आउटलेट है स्वच्छ भारत मिशन सेकेंड वर्जन का 1.41 लाख करोड़ होगा। इसका एम क्या है? गार्बेज फ्री सिटीज़, यानी जो कूड़े का ढेर सिटीज़ के अंदर देखने को मिलता है उसको हटाना। और मैं एग्जांपल देता हूँ, दिल्ली में अगर आप जाएँ तो करनाल बाईपास पे आपको देखने को मिलेगा लेफ्ट, जब आप आईएसबीटी की तरफ जाते हैं तो लेफ्ट हैंड साइड, और आईएसबीटी से जब करनाल की साइड जाते हैं तो राइट हैंड साइड एक बड़ा माउंटेन आपको कूड़े का देखने को मिलेगा। इस, इसी को कई लोग माउंटेन भी समझते हैं। तो 2.0 के अंदर, यानी सेकेंड फेज़ के अंदर या अपडेटेड फेज़ के अंदर ये इन्होंने किया। दूसरा, वाटर मैनेजमेंट को लेकर भी फोकस किया जाएगा, इवन कोऑर्डिनेशन किया जाएगा जल शक्ति मिनिस्ट्री से जल जीवन मिशन के तहत, ठीक। इसके अलावा अगर आप देखेंगे देश भर में एक दिन में 1.4 लाख टन जो है सॉलिड वेस्ट जनरेट किया जाता है, उसमें से केवल 1 लाख का ही प्रोसेस किया जाता है। तो 40,000 जो टन आप देखेंगे जनरेटेड जो होता है, सॉरी 1.4 लाख टन होता है, 40,000 जो इसमें बचा हुआ, इसके अलावा जो बचेगा पेंडिंग, उसको लेकर उसका क्या ट्रांजिशन होगा, कैसे उसको एक तरीके से आ, एक उसका सॉल्यूशन होगा, इसको लेकर बड़ा काम करने की ज़रूरत। दूसरा, कम्युनिटी इन्वॉल्वमेंट होना चाहिए। जब आपकी इकोनॉमी रिकवर कर रही है, म्यूनसिपल प्लास्टिक और इलेक्ट्रॉनिक वेस्ट को सॉल्यूशन करने को लेकर इसमें कम्युनिटी इन्वॉल्वमेंट का होना ज़रूरी है। दूसरा, इसके अंदर ये बताया गया कि इसकी वजह से बड़े लेवल पर रोज़गार जनरेट किए जा सकते हैं अगर हम कम्युनिटी को इंक्लूड करें, क्योंकि सेग्रेशन अगर आप देखेंगे बड़े लेवल पर आप इसको ठेके देते हैं, कॉन्ट्रैक्ट दे देते हैं, तो सेग्रेशन नहीं हो पाता कि किस तरह का जो है वो वेस्ट है, सॉलिड वेस्ट है। इसको अगर सेग्रेशन करेंगे, अलग-अलग करेंगे तो जॉब्स भी जनरेट होगी और ये बेनिफिशियल भी होगा। इनके अलावा कई सारे कंसर्न भी है, जैसे भारत में हमने ठीक है कि टॉयलेट्स, चाहे वो पब्लिक टॉयलेट्स हो या कम्युनिटी टॉयलेट्स वो बनवाए, लेकिन रियलिटी ये भी है कि अभी भी बहुत सारे टॉयलेट्स के अंदर पानी का कनेक्शन तक नहीं है। जो पब्लिक टॉयलेट्स की बात करते हैं वो अनयूजेबल है, यूज़ होने की कंडीशन में ही नहीं है, तो इसको ध्यान देने की ज़रूरत है। इनके अलावा आने वाले टाइम पे open defecation free plus cities को और ज़्यादा बूस्टअप करें, इसको लेकर काम करने की ज़रूरत है। और फाइनली इक्वली ये भी इंश्योर करें कि सभी टॉयलेट जो है फंक्शन करे प्रॉपरली, हर घर में एक तरीके से टैप वाटर यानी ड्रिंकिंग वाटर की फैसिलिटीज़ के लिए काम करना ज़रूरी है। और उसको लेकर ये भी इंश्योर किया जाए कि जो लोग एक तरीके से अभी रेंटिंग हाउस में यहाँ पर अर्बन एरियाज़ के अंदर काम करने के लिए आते हैं, शहर गांव से शहर में काम करने के लिए आते हैं, उनको फैसिलिटीज़ प्रोवाइड की जाए। जल शक्ति मिनिस्ट्री के साथ जल जीवन मिशन जो है उसके कोऑर्डिनेशन के साथ ये चीज़ें हासिल की जा सकती है। तो एडिटोरियल में विशेष बात ये होती है कि आपको स्कीम के साथ उसके चैलेंज और यानी एनालिटिकल फॉर्म में एडिटोरियल होते हैं, खासकर जो लेफ्ट हैंड साइड एडिटोरियल ये वाले। इसके जस्ट नीचे एक एडिटोरियल है क्राइम एंड द पेंडेमिक करके आर्टिकल दिया गया। इसमें 2020 में भारत में रजिस्टर्ड केसेस के पैटर्न को एनालिसिस किया गया। सबसे पहले एनुअल रिपोर्ट है ये क्राइम इन इंडिया, जो कि रिलीज़ करी गई है नेशनल क्राइम रिकॉर्ड ब्यूरो के द्वारा मिड सितंबर के अंदर। इसके अंदर क्या चीज़ें मेंशन करी गई है, जब मैं ऑथेंटिक डेटा की बात करता हूँ तो ये बहुत ऑथेंटिक डाटा है, नेशनल क्राइम रिकॉर्ड ब्यूरो, इसको आप ध्यान रखेंगे। इसमें स्टेट के बेसिस पर आपको वेरिएशन देखने को मिलेंगे जो रिपोर्ट में यहाँ पर मेंशन किया गया तमिलनाडु, केरला और दिल्ली के अंदर सबसे ज़्यादा केसेस रजिस्टर की गई, हाईएस्ट क्राइम रेट। लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि ये मोस्ट क्रिमिनल स्टेट है, यहाँ पर अवेयरनेस बहुत ज़्यादा है, लोग जो है वो अपने समस्या को लेकर अगर कोई उनको क्राइम हुआ उनके अगेंस्ट तो केसेस दर्ज किए गए हैं, राइट। इन सब के अंदर आप देखेंगे पुलिस में, अगर आप ये इसलिए नहीं कि एक तरीके से यहाँ पर क्राइम ज़्यादा, ये इसलिए क्योंकि यहाँ पर बेटर रिपोर्टिंग हुई है, पुलिस रजिस्ट्रेशन ज़्यादा हो, कई मामले में देखा गया केसेस तक ही रजिस्टर नहीं होते। लेकिन अब अगर आप देखेंगे इन केसेस में भी बड़ा नंबर किनका है, अगर आप इस पूरे सिनेरियो में देखेंगे तो एक जो कमी आई है कि 8.3% कमी आई है क्राइम अगेंस्ट वुमेन, यानी महिलाओं के अगेंस्ट जो अपराध होते हैं उसमें 2020 में कमी आई 8.3%। और ये क्यों आई? एक्चुअल में कमी नहीं है, बल्कि जिसमें बड़ी संख्या में उनके हस्बैंड के द्वारा या उनके रिलेटिव्स के द्वारा जो क्रुएल्टी की जाती है उसमें कमी है 30.2%, ठीक। यानी केस ही एक तरीके से अवेयरनेस नहीं है या आ, क्योंकि कोविड के दौरान लॉकडाउन था तो केसेस रजिस्टर नहीं हो पाए, तो ये एक बड़ी वजह है। इनके अलावा क्योंकि ये न केवल भारत में, अगर फ्रांस का एग्जांपल मुझे याद है 2020 की एक रिपोर्ट है कि वहाँ पर भी डोमेस्टिक वायलेंस जो है काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज़ हुए। नेशनल कमीशन फॉर वुमेन ने बोला कि यहाँ जो कंप्लेंट्स है उनको 10 साल में सबसे ज़्यादा उनको मिली इस पर्टिकुलर एरिया को। अगर आप नेशनल कमीशन फॉर वुमेन और नेशनल क्राइम रिकॉर्ड ब्यूरो के डेटा को एनालिसिस करेंगे तो आपको ये पता चलेगा कि भले ही कोविड नाइन्टीन में कुछ केसेस का नंबर कम हुआ हो, लेकिन ये सही है कि अभी भी एक बड़ा नंबर आपको देखने को मिलेगा, डेट केसेस जो रजिस्ट्रेशन नहीं देखने को मिले कई सारे स्टेट्स के अंदर। हालांकि कुछ क्राइम जैसे चोरी के हैं या डकैती के, इस तरह के क्राइम्स में कुछ कमी आई, क्योंकि हो सकता है कि लोग घर पर हैं तो चोरी कैसे होगी, ये भी एक सवाल है कि मोस्टली जो लोग जब घर पर होते हैं तो थोड़ा सा अलग तरीके से, यानी चोरों का प्लान भी एक अलग तरीके का होता है। इसके बाद कोविड नाइन्टीन रिलेटेड अगर आप देखेंगे इन केसेस में जो रजिस्टर किए गए इनमें बड़ा नंबर किन केसेस का है, इनमें बड़ा नंबर ये है कि जिन लोगों ने कोविड नाइन्टीन के गाइडलाइंस रूल्स उनको ब्रेक किया उनके अगेंस्ट केस दर्ज किए गए, है ना। ये एक बड़ा रीज़न था जिसके बाद ये नंबर जो है इंक्रीज़ हुआ। हालांकि कुछ केसेस जैसे मर्डर्स के हैं बहुत ज़्यादा रजिस्टर नहीं किए गए, उसमें केवल एक परसेंट का इंक्रीज़ हुआ। इकोनॉमिक ऑफेंसेस जो है ट्वेल्व परसेंट उसमें कमी आई। इकोनॉमिक ऑफेंसेस की बात करें तो ट्वेल्व परसेंट कमी आई as compare to two thousand nineteen. Cyber crime में इंक्रीज हुआ इलेवन पॉइंट एट परसेंट, ये इंपॉर्टेंट है क्योंकि 2021 में पिगासस स्पाईवेयर जब न्यूज़ में है तो इस तरह के टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। इसके अलावा सेडिशन या राजद्रोह के जो केसेज है 2019 में 93 थे, अब ये घटकर 73 हो गए। इनमें भी मणिपुर और असम में सबसे ज़्यादा केस दर्ज किए गए हैं। सेडिशन को लेकर सुप्रीम कोर्ट ने कई सारे सवाल ही पूछे हैं राजद्रोह के केसेज को लेकर कि इसमें जो नंबर इंक्रीज हो रहा है इसको आप ध्यान रखिए और इसमें अर्जेंटली इसको रिफॉर्म करने की ज़रूरत है इस तरह के केसेस के कॉन्टेक्स्ट में। लास्ट आर्टिकल जो हम पढ़ेंगे वो है गांधी जी को लेकर, reading Gandhi as a lesson of political maturity. इसके जस्ट नीचे जो आर्टिकल आपको देखने को मिला, क्या स्कूल्स को रीओपन कर देना चाहिए, नहीं कर देना चाहिए। यह आर्टिकल कंटिन्यू न्यूज़ में रहता है, अपडेट आती है, तो आप सेल्फ स्टडी भी कर सकते हैं। अगर आप सेल्फ स्टडी नहीं भी करेंगे तो कोई इशू नहीं, क्योंकि ये कंटिन्यू हर, हर वीक जो आर्टिकल ये पब्लिश होता है। इसके बाद क्योंकि हम लोग CurrentAffairs में जो टॉपिक रहते हैं उनसे रिलेटेड आर्टिकल्स को प्रायोरिटी देंगे, तो reading Gandhi as a lesson of political maturity, इनको लेकर एक आर्टिकल दिया गया। His appeal to conscientious politics and nobility of spirit continues to be strong ethical response to political issues. यहाँ पर बेसिकली गांधी जी की जो थ्योरी थी पॉलिटिकल मैच्योरिटी को लेकर, उसके बारे में एडिटोरियल डिस्कस करते हैं। आज से ठीक 74 ईयर पहले उनकी डेथ हुई थी, तो उस टाइम से लेकर मॉडर्न इंडिया के अंदर पूरे दुनिया के अंदर कैसे वो इम्पोर्टेंट एक स्टेचू की तरह है या एक, एक इम्पोर्टेंट पर्सनैलिटी की तरह आपको देखने को मिलेंगे। जैसे उनका जो नॉन वायलेंट मूवमेंट है अगेंस्ट ब्रिटिशियर, उनका एक इम्पोर्टेंट रोल रहा। इनके अलावा एक लिगेसी जो पूरे दुनिया के सामने रखी, फिलोसफिकल और पॉलिटिकल लिगेसी, वो भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर तीन वर्ड मेंशन करेंगे, ये मिलियंस ऑफ लोगों को इंस्पायर कर सकते हैं, इनइक्वालिटी, इनजस्टिस और हिस्टोरिकल रॉन्ग, यानी इनइक्वालिटी, असमानता, अन्याय और जो एक तरीके से ऐतिहासिक रूप से गलतियां हुई उनको लड़ने में एक इम्पोर्टेंट रोल प्ले कर सकते हैं। यहाँ पर कई सारी चीज़ें बताएगी, जैसे गांधी जी दूसरे पॉलिटिशियन से बहुत अलग थे क्योंकि बहुत ही सिंपल और ऑनेस्ट टाइप के पर्सन थे। और आप इसका रिजल्ट भी देखेंगे, जब गांधी जी ने मूवमेंट लेड किया था तो बड़ी संख्या में लोगों ने समर्थन उनका किया था। उनका करेक्टरिस्टिक जो है, अगर आप देखेंगे बेसिक करेक्टरिस्टिक्स में, कि एक जो दुनिया भर की विशेष है इस टाइम पे जो एक तरीके से इमेच्योरिटी शो करते हैं पॉलिटिशियन, चाहे वो इंडिया के हो या पूरी दुनिया के हो। इनके अलावा जो एक तरीके से ख़राब से ख़राब सिचुएशन फेस कर रही कुछ कंट्री जैसे अफगानिस्तान, म्यांमार, सीरिया, यमन, इनके अलावा इवन डेमोक्रेटिक कंट्रीज़ में भी यूएस, स्पेन, पोलैंड, इंडिया, इन सब के अंदर एक एग्जाम्पल की तरह। इनके अलावा गांधी जी का ये मानना था कि एक ethic, ethical mode of conduct होना चाहिए पॉलिटिक्स के अंदर, और वो अपने आप को कोई गुरु नहीं बोलते थे कि मैं कोई टीचर हूँ या एक तरीके से सच्चाई का भगवान हूँ या आप इसमें गुरु बोल सकते हैं ट्रूथ को लेकर। लेकिन उन्होंने अपनी जो बुक है एक्सपेरिमेंट विद द ट्रूथ, उसके अंदर फिलोसफिकल और पेडागोजिकल कुछ ओपिनियन रखे। फिलोसफिकल यानी दार्शनिक रूप से, और पेडागोजिकल का मतलब है शिक्षा शास्त्र, या आप देखेंगे एजुकेशन के कॉन्टेक्स्ट में भी इनका इंपॉर्टेंट रोल रहा।
कल्चर ऑफ पेशेंस, पेशेंस का बहुत बड़ा इन्होंने रोल बताया कि पेशेंस बहुत इंपॉर्टेंट है और ये हमारी लाइफ के अंदर एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है। और जैसे ही, अ, इवन अगर आप देखें UPSC पर्सपेक्टिव से भी इंपॉर्टेंट है, पेशेंस का ही गेम है सारा का सारा। कई बार हम अच्छा परफॉर्म नहीं कर पाते, कई बार हम अच्छा नहीं पढ़ पाते, तो पेशेंस का होना ज़रूरी है। और ह्यूमन वैल्यूज़ को इम्प्रूव करने के लिए ये बहुत इंपॉर्टेंट, ये, अ, एक कह सकते हैं कि बहुत इंपॉर्टेंट है उस कॉन्टेक्स्ट में जब उन्होंने एक कंसेप्ट दिया था स्वराज के अंदर, ट्रूथ एंड नॉन वायलेंस, कि इंसान को सेल्फ रिस्पेक्ट करनी चाहिए अपनी भी और सामने वाले इंसान की भी, तभी हम लोग जो नॉन वायलेंस और ट्रूथ के थ्रू स्वराज हासिल कर सकते हैं। इनके अलावा ये भी बोला गया कि हर इंडिविजुअल को बिलीव करना चाहिए, uh, irrespective of their religion, race, culture, कि एक वो सेल्फ गवर्न कर सकता है। इसी चीज़ को लेकर फिर, अ, स्वराज का जो कंसेप्ट आपको देखने को मिलेगा गांधीयन थ्योरी के अंदर, सेल्फ रियलाइजेशन करिए और स्वराज यानी अपने आप को एक तरीके से ऑटोनॉमी होनी चाहिए, अपने आप पर राज करने जैसी आपको इंडिविजुअलिटी होनी चाहिए। इवन आपको ये ध्यान रखना है कि आप सेल्फ रिस्पेक्ट करेंगे अपनी भी और दूसरे की सेल्फ रिस्पेक्ट का भी इक्वली जो है वो रिस्पेक्ट करेंगे। इनके अलावा यहाँ पर एक वर्ड यूज़ किया गया एक सेल्फ ट्रांसेंडेंस करके, और इसमें ये यहाँ पर सिंपल सी बातें बोली गई कि I am, uh, but a seeker after truth, I claim to have found a way to it, I claim to be making a ceaseless efforts to find it. Overall अगर आप इस पूरे ये जो यूनिट दी गई है इसमें अगर, अगर आप देखेंगे कि इसका क्या क्रक्स है, तो यहाँ पर ये कंटिन्यू बोलते हैं कि हमें एक ट्रूथ को एक्सेप्ट करना पड़ेगा, यानी हमें हमारे, हमसे कोई गलती हुई, अगर मिस्टेक हुई या हम किसी जगह पर सही नहीं है तो उसके लिए इम्पोर्टेंट है। और फ्रीडम एक तरीके से पॉलिटिकल एक्ट है और इसमें एथिकल एंटरप्राइजेज की तरह वो इसको डिफाइन भी करते हैं। इनके अलावा अगर आप देखेंगे वो कंटिन्यू इस चीज़ को बोलते हैं कि लिटरेरी ट्रेनिंग बहुत इंपॉर्टेंट है किसी व्यक्ति, व्यक्ति के करेक्टर बिल्डिंग को लेकर। करेक्टर बिल्डिंग होगा तभी एक तरीके से वो खुद पर ऑटोनॉमी हासिल कर सकता है और अपने आप को एक तरीके से ऑथराइज कर सकता है। मैच्योरिटी का होना बहुत ज़रूरी है, चाहे वो, अ, टीचिंग के पर्सपेक्टिव से हो, मॉरल वैल्यूज़ के पर्सपेक्टिव से हो या स्टेट को या कंट्री को गवर्न करने के पर्सपेक्टिव से हो। ये कुछ उनकी साइकोलॉजिकल एक तरीके से सजेशन थी। इनके बाद क्योंकि उनकी वैल्यू जो है, अ, इनकी रिलेवेंस आज भी है, वो कंटिन्यू बोलते थे कि जहाँ पर ईगो होगा वहाँ पर इनसिविलिटी और एरोगेंस होगा, यानी वहाँ पर, अ, एक तरीके जहाँ पर ईगो आ जाता है वहाँ पर एरोगेंस आएगा, और जहाँ पर ये सारी चीज़ें नहीं होगी वहाँ पर सेल्फ रिस्पेक्ट आएगा और सिविलिटी आपको देखने को मिलेगी। तो वैल्यू करिए सेल्फ रिस्पेक्ट की, खुद की, और इसी चीज़ से बोलते हैं कि स्पिरिट ऑफ फ्रेंडशिप आपको देखने को मिलेगी। अगर आप इनमें से कुछ पॉइंट्स को भी ऑब्जर्व करेंगे तो आज के टाइम पे दुनिया भर में जो प्रॉब्लम्स हैं उनको हम सॉर्ट आउट कर सकते हैं विद द मैच्योरिटी, इनकी आइडियोलॉजीज़ के थ्रू या इनका एक फिलोसफिकल और पेडागोजिकल जो एक ओपिनियन था उनके थ्रू। तो सेल्फ रिस्पेक्ट और कंट्रीज़ के अंदर जो प्रॉब्लम्स है पूरी दुनिया में, वो सारी चीज़ें आपको देखने को मिलेंगी। देखिए, मैं एक चीज़ आपको ज़रूर बताऊंगा, महात्मा गांधी वो पर्सनैलिटी हैं जिनका शायद सबसे ज़्यादा क्रिटिसिज्म भी होता है, लेकिन सेंट्रल पॉइंट के अंदर रहेंगे। जैसे भगत, सॉरी मैं आपको एग्जांपल देता हूँ, सुभाष चंद्र बोस ने जब I N A बनाई थी, आज़ाद हिंद फौज का गठन किया था, तो उसमें एक यूनिट जो थी वो गांधी के जी के नाम पे थी। तो भले उन दोनों के बीच में भी बहुत आइडियोलॉजिकल डिफरेंस था, लेकिन इस बात को शायद अंडरस्टैंड करते थे कि वो बड़े लीडर हैं और जब कोई लीड कर रहा है फ्रंट से तो उसके अगेंस्ट मतभेद होना स्वाभाविक सी। अगर कोई लीडर बहुत तेज़ी से इंक्रीज़ करता है, लोगों को, मास पॉपुलेशन को अपने एक तरीके से बोल सकते हैं ना, अपने वर्ड से एक तरीके से उनका अट्रैक्शन ला सकता है, तो वो एक बड़ा लीडर है अपने आप में। और उनके कॉन्टेक्स्ट में भले ही विरोध हो, भले ही कितना भी एक तरीके से आइडियोलॉजिकल डिफरेंसेस हो, काम करने के तरीके को लेकर डिफरेंस हो सकता है, बट इस चीज़ को समझते थे और हमेशा रिस्पेक्ट भी करते थे। तो क्रिटिसिज्म कर देना कि गांधी जी ने कुछ नहीं किया, ये बहुत आसान है, ये बोलना ये बहुत ही नॉर्मल सा एक वर्ड है, बट अगर आप इनको गांधी को पढ़ने के लिए या गांधी को समझना इतना आसान नहीं है, भले ही मिस्टेक हुई, कुछ गलतियां भी होती, इसको लेकर सवाल पूछे भी जाते हैं और वहाँ पर भी उस टाइम पर भी पूछे गए। दो खासकर जैसे एक असहयोग आंदोलन, नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट को लेकर, और एक भगत सिंह, राजगुरु, सुखदेव की को जो फांसी दी गई थी, उस कॉन्टेक्स्ट में क्या रोके जा सकते, जैसे आंदोलन क्यों वापस लिया और क्या फांसी को रोका जा सकता था, ये क्रिटिसिज्म सबसे ज़्यादा फेस किया जाता है। तो इनको लेकर आप ज़रूर पढ़िए। 2020 में भी UPSC में सवाल पूछा था गांधी और मार्क्स के बीच में क्या सिमिलरिटीज़ है, और मेंस में one of the favourite topic रहा है UPSC का, तो इनके बारे में पढ़ना मोस्ट इंपॉर्टेंट मैं कहूँगा। इसके बाद पेज नंबर टेन पे कुछ इन्फॉर्मेशन है। पेज नंबर टेन पे राइट हैंड साइड आप देखेंगे तो ये इन्फॉर्मेशन आपको देखे, देखने को मिलेगी। प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने लॉन्च किया मिशन फॉर बेटर सिटीज़ करके, और इस अगेन जो आर्टिकल हमने पढ़ा था स्वच्छ भारत मिशन अर्बन और Atal mission for regeneration and urban transformation second phase को इंश्योर किया गया। इसमें अगेन बोला गया गार्बेज फ्री सिटीज़ करेंगे, सेफ ड्रिंकिंग वाटर अवेलेबल करवाएंगे, और जो देश भर के अंदर रिवर्स है उसमें एक तरीके से अनट्रीटेड वाटर है उसको ट्रीट करेंगे, ठीक है। इसके अलावा यहाँ पर ये भी बोला गया कि जो आप लोगों का डेडिकेशन है उसकी हम सराहना करते हैं, और आने वाले समय में जो वेस्ट जनरेट होता है उसको अच्छे तरीके से डिस्पोज किया जाएगा, उसको उसका कोई ना कोई सॉल्यूशन निकाला जाएगा, प्रोसेस किया जाएगा। जो माउंटेन्स कूड़े के ढेर लग गए हैं, पहाड़ खड़े हो गए, उनको दूर किया जाएगा।
इसके बाद पेज नंबर 11, पेज नंबर 11 पर इंडिया एंड श्रीलंका के रिलेशनशिप के कॉन्टेक्स्ट में इंपॉर्टेंट एक विजिट है भारत के फॉरेन सेक्रेटरी हर्षवर्धन श्रृंगला साहब की। 4 दिन की यात्रा होगी, बहुत इंपॉर्टेंट ये विजिट है। श्रीलंका अगर आप ज्योग्राफिकली देखेंगे तो बिल्कुल इंडिया के साउथ में ये कंट्री पड़ेगी और श्रीलंका जो है यहाँ पर आप देखेंगे पाक स्ट्रेट और एक और जो है मन्नार, मन्नार की जो खाड़ी है गल्फ ऑफ मन्नार, इनके थ्रू डिवाइड होता है भारत और श्रीलंका। श्रीलंका के अंदर ये विजिट काफ़ी इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर वो इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट को लेकर असेस करेंगे और तमिल रिकन्सिलेशन को, को लेकर भी डिस्कशन किया जाएगा। काफ़ी इंपॉर्टेंट विजिट इसलिए भी है क्योंकि ये विजिट के अंदर जो है एक तरीके से बायलैटरल टाइज को प्रोग्रेस करना, कोविड नाइन्टीन रिलेटेड जो डिसरप्शन हुआ उन सब के बाद एक इंपॉर्टेंट होगा। और भारत ने बताया कि सेंट्रल प्लेस के अंदर इंडिया है, इंडिया के अंदर रहेगा श्रीलंका, क्योंकि नेबरहुड फर्स्ट पॉलिसी के अंदर जितने भी हमारे नेबरहुड है एक्सेप्ट पाकिस्तान को छोड़ दीजिए, उन सब के अलावा भारत लगातार काम कर, हालांकि पाकिस्तान को, को लेकर भी भारत जो है पॉजिटिव, बट अगर आप हमारे सिक्योरिटी थ्रेट करेंगे तब कोई रिलेशन आपसे नहीं होगा। इंडिया और श्रीलंका के बीच में मेन कंसर्न क्या है? देखिए, बड़ा कंसर्न ये है कि भारत के प्रोजेक्ट को वहाँ पर डिले किया जा रहा है, क्लियर नहीं किया जा रही, चाइनीज़ प्रोजेक्ट को डिले कर रही है, इवन पार्लियामेंट वहाँ के अप्रूवल दे रही है। जैसे रिसेंटली वहाँ के पार्लियामेंट ने 1.4 बिलियन, बिलियन का चाइना बैक्ड कोलंबो पोर्ट को एक तरीके से परमिशन दी। ईस्ट कंटेनर टर्मिनल को जो एक तरीके से हम लोग जापान के साथ उसको बना रहे थे उसको कैंसिल कर दिया। फिर वेस्टर्न वेस्ट जो टर्मिनल है उसको लेकर एग्रीमेंट जो है यहाँ पर होगा। ये विजिट इसलिए विशेष है क्योंकि अगर आप जनरली देखेंगे कि फॉरेन सेक्रेटरी से दूसरी कंट्री के फॉरेन सेक्रेटरी मिलते हैं, लेकिन इस विजिट में इनकी मुलाकात president Gotabaya Rajapaksa, prime minister Mahinda Rajapaksa, foreign and finance minister, इसके अलावा श्रीलंका के फॉरेन सेक्रेटरी, इन सबसे मुलाकात होने वाली है। इनमें तमिल रिकन्सिलेशन का इशू को भी डिस्कशन किया जाएगा। 2009 के बाद liberation tigers of Tamil Eelam या एल टी टी ए के बाद ये यहाँ पर तमिल में खासकर जो नॉर्थर्न एरिया जाफना प्रोविंसेज है, तमिल के रिकन्सिलेशन को को लेकर श्रीलंका कंटिन्यू क्रिटिसिज्म फेस करता है। Even United Nation Human Rights Council के अंदर भी इनका कई इस इश्यू को लेकर जो है वो विरोध हुआ कि आप जो है तमिल रिकन्सिलेशन को लेकर अभी तक अच्छा काम जो है नहीं कर पाए। इसके अलावा इंडिया एंड यूएस के बीच में एक वर्किंग ग्रुप को सेट किया गया DEFENCE इंडस्ट्रियल सिक्योरिटी को लेकर। ये छोटी छोटी इन्फॉर्मेशन आपको देखने को मिलेगी। ये श्रीलंका के अंदर श्रीलंका के एम्बेसडर हैं, उनका इंटरव्यू दिया गया। अगर आपके पास थोड़ा सा टाइम हो तो आप इसको पढ़ सकते हैं। मेनली जो कंसर्न है वो यहीं पर आपको देखने को मिलेंगे।
इसके बाद पेज नंबर ट्वेल्व, देखिए पेज नंबर ट्वेल्व पे एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है, दो छोटी छोटी इन्फॉर्मेशन है। रिसेंटली यूनाइटेड किंगडम ने भारत से जितने भी नागरिक यूके के अंदर जा रहे थे जिन्होंने कोविशील्ड वैक्सीन ली थी, उन पर कंपलसरी रिस्ट्रिक्शन लगा दिया था कि आपको क्वारंटाइन के अंदर रहना है। अब भारत ने इसको बोला था कि उस टाइम बोला था कि ये एक तरीके से रेसी एक तरीके से रेशियल सा बिहेवियर है कि कोविशील्ड जो कि एस्ट्राजेनेका की ही वैक्सीन है, यानी यूके के अंदर एक कंपनी है, उसी को आप रिस्ट्रिक्ट कर रहे हैं, तो क्या ये रेशियल एक तरीके से एक तरीके से यानी आप एक तरीके से भारत के अगेंस्ट एक्शन कर, भारत के अगेंस्ट या भारत के नागरिकों के अगेंस्ट रेशियल बिहेवियर कर रहे हैं। इसी के कॉन्टेक्स्ट में भारत ने भी जो नागरिक यूके से आएंगे उन पर भी रिस्ट्रिक्शन लगा दिया है। टिट फॉर टैट वाला एक जो मैंडेटरी क्वारंटाइन था उसको हटाना पड़ेगा, हटाओ, अदरवाइज आपको भी फेस करना पड़ेगा। हालांकि ये भी सही है कि इंडिया से यूके जाने वालों का नंबर आपको ज़्यादा देखने को मिलेगा एज़ कंपेयर टू यूके से इंडिया आने वालों का, लेकिन हो सकता है यूके से जो इंडिया है उसमें ज़्यादातर भारतीय ही हो, ये भी एक बड़ा सवाल है। इनके अलावा ऑस्ट्रेलिया ने कोविशील्ड को बोला गया है कि एक रिकॉग्नाइज वैक्सीन की तरह ट्रीट किया जाए, यानी भारत का समर्थन किया है कि कोविशील्ड के मामले में इसको इंटरनेशनल रिकॉग्नाइजेशन दिया जाना चाहिए। इसके बाद क्योंकि कोविशील्ड तो वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन की इमरजेंसी यूज लिस्टिंग के अंदर भी है, तो इसको क्योंकि ट्रैवलर्स को लेकर ये जो कनेक्टेड आप देखेंगे यूके ने जो रिस्ट्रिक्शन लगाया उसके ठीक या क्वारंटाइन को मैंडेटरी कर दिया गया जो नागरिक भारत से यूके के अंदर जाएंगे उनको मैंडेटरी क्वारंटाइन में रहना पड़ेगा, उन सब चीज़ों को लेकर ये आर्टिकल था। इसके जस्ट नीचे जो मेन एक इन्फॉर्मेशन है वो है ड्रोन्स के थ्रू रिफॉरेस्टेशन करना, सीड बॉल्स के थ्रू जो है वो स्प्रेड करना। सीड बॉल बेसिकली क्या होती है इसके बारे में पढ़ेंगे। यहाँ पर एक सीड कॉप्टर यानी हेलीकॉप्टर से एक तरीके से रिफॉरेस्टेशन करने का प्रयास, एक नई तरह की टेक्नोलॉजी का यूज़ करना ड्रोन्स के थ्रू, इसको लेकर डिस्कशन किया गया। यहाँ पर ये बताया गया ड्रोन में पहले एग्रीकल्चर ऑपरेशन या वैक्सीनेशन को डिलीवरी को लेकर काम हुआ है और आने वाले समय में तेलंगाना में ऑर्डर दिया गया कि अगर तेलंगाना में सक्सेसफुल हो जाता है तो देश के अलग-अलग हिस्सों में भी इसको जो एक्सीलरेट किया जाएगा। हमारा लक्ष्य पहले तेलंगाना, बाद में पूरे देश में हम लोग इसमें फोकस करेंगे। तो यहाँ पर ये बोला गया सीड बॉल्स बेसिकली क्या होती है, जिसमें कई सारी वैरायटी के मिट्टी के ऐसे मिट्टी की गेंद ली जाएगी, उसके अंदर बीज होगा और उसके अंदर जितने भी मिनरल्स होते हैं उनको मिक्स किया जाएगा और इसके बाद इसको बैरन एरिया के अंदर फैला दिया जाएगा। उसका क्या मकसद है, जैसे ही बारिश होगी वो डिज़ोल्व हो जाएगी और उसके बाद सीड्स का जर्मिनेशन होना शुरू हो गया, यानी बीज जो है वो उगने शुरू हो गई। एक टेक्नोलॉजी के यूज़ के थ्रू कैसे रिफॉरेस्टेशन को इंक्रीज़ करने का प्लानिंग है, ये अपने आप में नया नई तरीका का एग्जाम्पल है। इसके अलावा इसमें यह भी बताया गया कि जो ग्रोथ होगी प्लांट्स की उसको ऑब्जर्व किया जाएगा। बारह हज़ार हेक्टेयर्स का भी उनको ऑर्डर मिला है ट्वेल्व डिस्ट्रिक्ट के अंदर, और आने वाले समय में इसको और ज़्यादा इंक्रीज़ करने का टारगेट है। इनकी प्लानिंग है कि एक दो हज़ार तीस तक इस तरीके से एक बिलियन ट्री जो प्लांट करे पूरे देश भर में, ये इनका एक इम्पोर्टेंट इनिशिएटिव है। इसको लेकर ड्रोन्स के यूज़ को लेकर क्योंकि परमिशन चाहिए वो इनको मिल चुकी, परमिशन इनको दे दी गई है इसके यूज़ को लेकर। इसके बाद World Affairs, जो कि लास्ट पेज ही मैं कहूँगा क्योंकि जो बिजनेस सेक्शन है उस पर बहुत ज़्यादा अपडेट नहीं है, जो स्टोरी टाइप में इंफॉर्मेशन है उनके बारे में थोड़ा सा बता देंगे। World Affairs में दो तीन चीज़ें इंपॉर्टेंट है। पहला, चाइना ने इससे पहले भी वहाँ पर कुछ जेट भेजे थे, ताइवान के अंदर कुछ जेट भेजे थे और अभी भी 25 जेट ने उनके एयर जोन को जो है वो क्रॉस किया है। अब चाइना जो है दो तीन चीज़ें ऐसा क्यों कर रहा है, चाइना के इसके पीछे दो तीन रीज़न है। पहला, चाइना नेशनल डे पर पूरी दुनिया को दिखाना चाहता है वो कितना ताकतवर है। दूसरा, रिसेंटली एक यूके का जो शिप था ताइवान स्ट्रेट से क्रॉस किया उनको वार्न करने के लिए। तीसरा, ताइवान वो एक आइलैंड नेशन है जो अपने आप को डेमोक्रेटिक घोषित करता है। चाइना ये मानता है कि ये वन चाइना पॉलिसी का या वन चाइना का एक हिस्सा है, अलग से कोई सेपरेट कंट्री नहीं है ताइवान, ठीक। तो इन सब चीज़ों को लेकर ताइवान और चाइना के बीच में काफ़ी इश्यूज़ भी है, काफ़ी विरोध भी होता है एक दूसरे का। और यहाँ पर ये ऐसा पहली बार नहीं कि पहली बार इन्होंने एयर जोन को क्रॉस किया हो। 2016 में जब से चाइना में, सॉरी ताइवान के अंदर प्रेसिडेंट बनी है साई इंग वेन, इनके बाद ये बोला गया कि इसमें लगातार कोशिश की जा रही है चाइना के द्वारा इसको फोर्स करने की या एक तरीके से इस पूरे एरिया को मिलिटराइजेशन करने की। अब इशू जो है उसके पीछे बड़ा रीज़न ये भी है कि ट्रांस पैसिफिक ट्रेड पैक्ट को चाइना ने बोला, एप्लीकेशन दिया कि हम इसको ज्वाइन करना चाहते हैं। इसके ठीक बाद ठीक बाद जो है ताइवान ने बोला कि हम इस पैक्ट को ज्वाइन करना चाहते हैं। फिलहाल ग्यारह कंट्रीज़ का ये इंपॉर्टेंट इनिशिएटिव है जिसमें ट्रांस पैसिफिक ट्रेड पैक्ट किया जाएगा कि ऑलरेडी है और उसमें चाइना शामिल होना चाहता है। इसके अलावा यहाँ पर जो ताइवान उसने भी एप्लीकेशन दिया कि अगर चाइना ऐड होगा तो भाई हम भी इसमें शामिल होंगे, ठीक। तो ये कुछ इश्यूज़ है दोनों के बीच में। ताइवान स्टेट की ज्योग्राफिकल लोकेशन ज़रूर ध्यान रखिए। ताइवान और मेनलैंड चाइना जो इसके ठीक बीच में है और जितने भी शिप्स क्रॉस कर रहे हैं, यूएस के हो या अगर आप इसमें देखेंगे यूके के हो, वो बोलते हैं कि फ्रीडम ऑफ नेविगेशन है, हर जहाज़ जो है जहाँ पर भी पॉसिबिलिटी होगी वहाँ पर जा सकता, आप रोक नहीं सकते। इसके बाद एक न्यूज़ जो है ये अभी रिसेंट में पावर क्रंच जो चाइना के अंदर फेस हो रहा है, Beijing face power crisis, firms told to secure supplies. यहाँ पर ये बोला गया कि जो पावर क्राइसिस चाइना के अंदर देखने को मिला है, इस चीज़ को लेकर इंश्योर किया गया कि सप्लाईज को जो है नुकसान ना पहुँचे, क्योंकि ये देखा गया कि अगर फैक्ट्रीज बंद हो जाएगी तो वहाँ की जो ग्रोथ है उसको भी नुकसान पहुँचेगा और ग्लोबल सप्लाई चेन को भी नुकसान इस पूरे इशू की वजह से पहुँचेगा। चाइना की जो top state own energy companies है उनको ऑर्डर दिया गया कि एडिक्वेट फ्यूल सप्लाई जो है वो आ, मिलनी चाहिए, खासकर विंटर में हर कॉस्ट पे, यानी हर आ, एक तरीके से किसी भी कॉस्ट पर उसको नुकसान नहीं पहुंचना चाहिए, क्योंकि इसकी वजह से दुनिया की नंबर दो इकोनॉमी को नुकसान पहुंच सकता है। अगर सप्लाई चेन डिस्टर्ब होगी तो उसका नुकसान जो पूरी दुनिया को फेस करना पड़ेगा। यहाँ पर पावर कट की वजह से कुछ फैक्ट्रीज़ को पार्सली या एक तरीके से कम्प्लीटली बंद कर दिया गया है, इसकी वजह से प्रोडक्शन में कमी आई है और ग्लोबल सप्लाई चेन भी डिस्टर्ब हुई है। इसकी वजह से ये भी बोला गया कि फैक्ट्रीज़ को कंटिन्यू किया जाए। और ये पूरा का पूरा इशू इतना ज़्यादा हाईलाइटेड क्यों है, चाइना में पावर क्राइसिस क्यों फेस कर रहा है, तो यहाँ पर बताया गया कि चाइना में अगर आप देखेंगे, चाइना की ऑब्जर्व करेंगे, सिक्सटी परसेंट जो चाइनीज़ इकोनॉमी रिलेवेंट रिलाई करती है कोल के ऊपर, सप्लाई के ऊपर। कोल के मामले में चाइना खुद इंपोर्ट करता है। इसके अलावा चाइना के ऑस्ट्रेलिया के साथ रिलेशन अभी इतने अच्छे नहीं, क्योंकि बहुत सारे एरियाज़ पर डिस्प्यूट है। तो उस कॉन्टेक्स्ट में कोल की सप्लाई कम हुई, ग्लोबल डिमांड एकदम से बढ़ रही है। कोविड नाइन्टीन की वेव के बाद दुनिया भर की सरकार चाहती है कि इकोनॉमिक ग्रोथ हो, तो उसके बाद कोयले की डिमांड बढ़ी है। कोयले की डिमांड बढ़ेगी तो क्या होगा, एक कंपटीशन बढ़ेगा, प्राइस राइज हो जाएंगे और कोयले की सप्लाई को लेकर एक जो लिमिटेशन है, यानी एकदम से डिमांड बढ़ेगी, आप मान लेते हैं दस चीज़ दस किलो कोयला यूज़ करते हैं, एकदम से डिमांड बढ़ गई, आप बीस दे दी, तो प्रोडक्शन होने में और उसको एक तरीके से सप्लाई सप्लाई करने में भी समय लगता है। ये सारे रीज़न जिसकी वजह से इस टाइम पे यहाँ पर इशू फेस करने पड़ रहे हैं चाइना को, और इसका असर जो पूरी दुनिया पर देखने को मिलेगा। ग्लोबल सप्लाई चेन इनिशिएटिव के अंडर भारत, जापान और ऑस्ट्रेलिया ने एक एग्रीमेंट किया ताकि जो डिपेंडेंसी है चाइना के ऊपर सप्लाई चेन को लेकर ये डिस्टर्ब ना हो ग्लोबल लेवल पर, और भारत, जापान और ऑस्ट्रेलिया इस मामले में कोऑर्डिनेशन कर पाए। ईरान ने अजरबैजान के बॉर्डर बॉर्डर के आसपास जो वार गेम्स शुरू किया है या एक तरीके से ड्रिल्स करते रहते हैं। इसके बाद बिजनेस सेक्शन में कोई खास अपडेटेड इन्फॉर्मेशन नहीं है, जो डे टू डे इन्फॉर्मेशन जैसे पीएमआई जो लॉन्च किया है परचेजिंग मैनेजर इंडेक्स सितंबर का, उसमें अपटिक देखने को मिला। इसके अलावा एक्सपोर्ट में 21% का जो है इंक्रीजमेंट देखने को मिला है। मंथली डेटा जो होता है वो UPSC के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, हमें एनुअल डेटा, क्योंकि हर मंथ का डेटा आप कितने मंथ्स का कैरी करेंगे, हर महीने अपडेट होती रहती है। हालांकि इसको कंपेरेटिव फॉर्म में आप ईयर वाइज कर सकते हैं, जैसे 2020 में, 2021 में, और आप उसको लेकर इकोनॉमिक सर्वे जब आएगा उसमें हम लोग इसके बारे में डिस्कस भी करेंगे, राइट। तो ये था The Hindu का आज का कंप्लीट एनालिसिस, और आपको इसमें ये जो पर्टिकुलर जीएसटी वाला टॉपिक है ठीक आठ बजे आपको अपडेटेड मिलेगा, उसके बारे में डिटेल से पढ़ेंगे क्या जीएसटी के अंदर इंक्रीमेंट जो है वो बड़ा अपडेशन है। तो thank you all, जय हिंद।